मणिपुर पर विपक्षी दल की राजनीति पूरी तरह से एक्सपोज हो गई है। विपक्षी दल मणिपुर पर सरकार को बैकफुट पर लाना चाह रहे थे, लेकिन विपक्ष दल की अब बैकफुट पर आ गया है। आज का विपक्ष विपक्ष की भूमिका निभाने में भी नाकाम है। ऐसे में ये विपक्षी दल सत्ता में वापसी करेंगे, इसकी उम्मीद काफी कम है। विपक्ष अपने रवैये की वजह से नित दिन कमजोर होता चला जा रहा है। अगर यही हाल रहा तो जल्द ही विपक्ष मुक्त भारत हो जाएगा। विपक्ष लगातार मांग कर रहा था कि मणिपुर पर सरकार आकर चर्चा करे, लेकिन विपक्ष अब अपने ही बिछाए जाल में फंस गया। जब से ये मानसून सत्र शुरू हुआ, विपक्ष राग अलाप रहा है कि सरकार मणिपुर पर चर्चा करे, तो वहीं दूसरी ओर संसदीय कार्य मंत्री से लेकर गृह मंत्री तक सभी कह चुके हैं कि सरकार चर्चा के लिए तैयार है। सरकार ने चर्चा के लिए तैयार होकर विपक्ष के सभी राजनीतिक हथकंडे पर खत्म कर दिए हैं और सरकार अब फ्रंट फुट पर खेल रही है। तो वहीं दूसरी ओर विपक्ष अब चर्चा से भाग रहा है। आखिर विपक्ष कैसे कह दे कि वो भी खासतौर पर Congress की जिस समस्या के लिए जिम्मेदार हम हैं, उसके लिए हम BJP को दोष दे रहे हैं। अब सरकार ने विपक्ष पर चौतरफा हमले करना शुरू कर दिया है। क्या है खबर, बताते हैं आपको। मणिपुर हिंसा को लेकर मानसून सत्र के दोनों सदनों में हंगामा जारी है। विपक्षी दल इस मामले पर चर्चा और सदन में PM Modi के बयान की मांग कर रहे हैं। वहीं विपक्ष पर पलटवार करते हुए केंद्र सरकार ने आरोप लगाया कि सरकार चर्चा के लिए तैयार है, लेकिन विपक्षी भाग रहा है। केंद्रीय मंत्री Smriti Irani ने कहा कि मैं देश के सभी लोगों को ध्यान दिलाना चाहती हूँ कि देश की संसद में गृह मंत्री Amit Shah ने बार बार कहा कि वो देश के गृह मंत्री होने के नाते कह रहे हैं कि वो हर तरफ की चर्चा करने के लिए तैयार है। गृह मंत्रालय मणिपुर में आंतरिक सुरक्षा पर दोनों सदन में चर्चा के लिए तैयार है, लेकिन हम अचंभित है कि विपक्ष मणिपुर पर चर्चा से भाग रहा है। Smriti Irani ने कहा, मैं विपक्ष से अपील करती हूं कि इस पर चर्चा होने दे। देश की जनता हमें यहाँ इसीलिए चुनकर भेजती है ताकि हम गंभीर मुद्दों पर चर्चा कर सकें। वहीं विपक्ष के रुख पर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि विपक्ष दिशाहीन है। उन्होंने मन बना लिया है कि वो विपक्ष में ही रहना चाहते हैं। प्रधानमंत्री Modi ने कहा कि विपक्ष बिखरा हुआ है और हताश है। वहीं विपक्षी गठबंधन के नए नाम पर भी पीएम ने करारा हमला बोला। PM Modi ने कहा कि ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम में भी इंडिया लगाया गया था, इंडियन मुजाहिदीन के नाम में भी इंडियन था। इंडिया नाम लगा लेने से इंडिया नहीं हो जाता। लगता है विपक्ष को लंबे समय तक सत्ता में आने की इच्छा नहीं है। तो देखा आपने कैसे सरकार मणिपुर पर चर्चा के लिए तैयार है, लेकिन विपक्षी दल सियासी रोटी सेकने का काम कर रहा है। ऐसा पहली बार हो रहा होगा जब विपक्ष की मांग पर सरकार तुरंत तैयार हो गई और सरकार लगातार चर्चा के लिए विपक्ष को आमंत्रित कर रही है, लेकिन विपक्षी दल चर्चा से भाग रहे हैं। दरअसल विपक्ष ने सोचा नहीं होगा कि सरकार चर्चा के लिए इस तरह तैयार हो जाएगी। विपक्ष को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे उनका मकसद हंगामा कर राजनीति करना है, लेकिन सरकार ने चर्चा के लिए तुरंत हाँ बोलकर विपक्ष के मंसूबों पर पानी फेर दिया। इसीलिए अब विपक्ष दूसरी मांगों के साथ चर्चा से भाग रहा है। अगर विपक्ष वाकई मणिपुर पर गंभीर है तो चर्चा तो शुरू होने दे।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।